Hello students, welcome to the Gyan Ganga Academy's interactive classes.
Hello everyone. Today we will work in Hindi and students this is your Hindi worksheet. बच्चों आज हम हिंदी में वर्क करेंगे और ये आपकी हिंदी की वर्कशीट है। And our today's topic is identification of E. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ई की पहचान करना। अ, आ हम कर चुके हैं और आज हम करने जा रहे हैं ई, ठीक है ना, छोटी ई, छोटी ई से इमली, राइट। यह है छोटी ई और यह है छोटी ई से इमली। तो बच्चों आज हमें क्या करना है, आज हमें ई की पहचान करनी है और छोटी ई से इमली में कलर फिल करना है और उसके साथ ही साथ नीचे उसकी दी हुई एक्सरसाइज को कंप्लीट करना है। तो चलिए सबसे पहले हम ई को ओवरराइटिंग करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हम इस तरीके से छोटी से इमली बना लेंगे, राइट। ये देखिए ये बन गया छोटी से इमली। क्या बोलते हैं इसको, छोटी से इमली। अब इस साइड में हमें इमली की पिक्चर दी गई है, ठीक है ना, तो इसमें हम कलर करेंगे। इमली ब्राउन कलर की होती है तो हम इसमें ब्राउन कलर ही कर लेंगे, राइट। जिस कलर का मैं यूज कर रही हूं उसे बोलते हैं ब्राउन कलर, राइट स्टूडेंट्स। तो ये भी आप याद रखेंगे कि ये है ब्राउन कलर, राइट। यहाँ पर मैंने इमली में ब्राउन कलर का यूज किया है क्योंकि जो इमली होती है वो ब्राउन ही कलर की होती है। यहाँ पर हो गया, फिर इधर वाली साइड में भी कर देंगे। ये कर दिया हमने, यहाँ पे ऊपर भी कर देंगे इसको, ठीक है ना। अब ये इसकी लीव्स हैं तो लीव्स में हम ग्रीन कलर फिल कर देंगे, राइट। जो उसकी पत्तियां हैं उनमें हम ग्रीन कलर फिल कर देंगे। ई से इमली, ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर ई से इमली में कलर कर दिया। अब इसकी लीव्स हैं, लीव्स में हम ग्रीन कलर कर रहे हैं।
ठीक है ना? तो आप भी अपनी नोटबुक में इस तरीके से जो प्लेन वाला साइड है आपकी नोटबुक में, उसमें आप पहले यहाँ पर ई बनाएँगे, फिर इमली की पिक्चर बनाएँगे और उसमें इसी तरीके से कलर भी फिल करेंगे, राइट? तो आप चलते हैं इसकी नीचे की एक्सरसाइज पर, देखते हैं हमें क्या दिया गया है आज इस एक्सरसाइज में। नीचे हमें दिया गया है समान अक्षरों को मिलाइए। समान अक्षरों को मिलाइए का मतलब होता है समान अक्षर होते हैं जो एक जैसे दिखते हैं, ठीक है ना, जो एक जैसे होते हैं उन्हें बोलते हैं समान अक्षर। तो यहाँ पे क्या करना है, हमें समान अक्षरों को मिलाना है। यहाँ पे आपको एक इस साइड में कुछ अक्षर दिए गए हैं और इस साइड में भी कुछ अक्षर दिए गए हैं। तो आपको देखना है कि इस साइड में जो अक्षर है वो दूसरी साइड में कहाँ पर बना हुआ है, उसके साथ उसको मैच करना है, राइट। और अगर आप उसको पहचान सकते हैं तो ये तो और भी अच्छी बात है, है ना, कि वो क्या है। जैसे सबसे पहले यहाँ पे जो अक्षर लिखा है वो है, कौन बताएगा मुझे? वेरी गुड, ये है अ, अ से अनार, है ना। अब इस साइड में देखेंगे अ से अनार कहाँ है? ये अ से अनार है? नहीं। ये अ से अनार है? यस। ये और ये दोनों देखो सेम सेम लग रहे हैं ना, एक जैसे लग रहे हैं, तो ये भी अ है, ये भी अ है। अब हम क्या करेंगे, इसको इसके साथ मैच कर देंगे। तो हमने यहाँ से ये जो डॉट बना है इसके साथ इसको मैच कर देंगे, राइट। उसके बाद सेकंड नंबर पे जो अक्षर है वो है आ। क्या है ये? आ। आ से आम। अब देखेंगे कि इधर कहाँ लिखा है आ से आम, ये है, ये नहीं है, ये तो अ से अनार है और नीचे लिखा है आ से आम, है ना। तो ये और ये दोनों एक जैसे हैं, तो हम इन दोनों को मैच कर देंगे। उसके बाद ये नीचे देखेंगे छोटी ई, जो हम आज कर रहे हैं, जिसका आइडेंटिफिकेशन हमने आज किया है। ऊपर देखिए, ये देखिए, ये है ना, इसी के जैसा है ना, नीचे भी बना हुआ है, तो ये है छोटी से इमली, ठीक है। अब इस साइड में कहाँ बना है छोटी सी इमली? ये लिखा है छोटी सी इमली, तो इसको और इसको हम क्या करेंगे, मैच कर देंगे। तो ये हमने इसको मैच कर दिया, राइट। तो इसी तरीके से आपको अपनी नोटबुक में ये एक्सरसाइज करनी है। तीनों अक्षर लिखने हैं यहाँ पर, अ, आ, ई, और इस साइड में भी उनको लिखना है और फिर उनको मैच करना है, राइट स्टूडेंट्स। तो आपको क्या क्या करना है, आपको अपनी नोटबुक में सबसे पहले प्लेन वाली साइड में ई बनाना है इस तरीके से, और इमली की पिक्चर बनानी है, उसमें कलर फिल करना है, और जो लाइनिंग वाली साइड है उसमें आपको इस एक्सरसाइज को, मैचिंग वाली एक्सरसाइज को कंप्लीट करना है, राइट। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। आप इसको देखेंगे कि ये है ई, ई से इमली, और उसको बार बार आप देख के, उसको सर्कल करके, उसको मैचिंग करके उसकी पहचान करेंगे उस लेटर की, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। Thank you and good day.
I hope you enjoyed our video. Thanks for being with us.